देशों की अवहेल ना करना लेकिन प्लैन में क्या था सब इन अवग्या गांधी had four protracted interviews गांधी के चार बड़े लंबे दौर चले वारता के protracted मतलब लंबे, protracted system, लंबा चलने वाला, so किन के साथ दौर चले, ये left and governor Mr. Gate के साथ, who as a result appointed an official commission of inquiry और इन चार दौर का प्रणाम क्या हुआ, as a result मतलब के प्रणाम सुरूप, इस चार लंबे दौर की बाचीत के वारता के प्रणाम सुरूप, left and governor ने एक inquiry committee बैठाई, commission of inquiry, किस लिए, उसका उद्धिश्य क्या था, into the indigo cropper situation, इंडिगो नील की खेती करने वालों की जो स्थिति थी, उसको लेकर एक समिती बनाई, उनकी समस्याओं का ध्यान करने के लिए, कहां गांधी, एक योजना बना के गया थे, कि यदि मैं किरफ्तार हुआ तो, ऐसे सविना एवग्दिया करना, और कहां दूसरी और, परणाम कुछ और दिखा, लंबी वारताओं के परणाम से रूप, left and governor राजी हो गया, एक समिती बनाने के लिए, who would look into their situation, their means sharecropper, जो indigo sharecropper थे, नील की खेती करने वाले जो किसान थे, उनकी स्थिती का अध्यान करेगी, situation मने स्थिती, उनकी माली हालत के बारे में जानकारी लेगी, समस्याओं के बारे में जानकारी लेगी, उसके निराकरन का रास्ता देखेगी आदी-ादी, the commission consisted of landlords, to consist of, मतलब शामिल होना, consist of, मतलब शामिल होना, होना, हिस्सा होना, the trip consists of, the picnic consists of 10 students, 2 teachers and a principal, यह जो picnic है, इसमें 10 विद्धारती हैं, 2 शिक्षक हैं और प्रिंस्पल, so to consist of, my bag consists of, these items, मेरे bag में ये ये चीज़ें शामिल हैं, so यहाँ पर, the committee consisted of landlords, किसान, government, officials and गांधी, इसमें कुछ जमीदार थे, कुछ सरकारी अधिकारी थे, और अकेले गांधी, जो share croppers के एक मात्र प्रतिनी थे, soul मने एक मात्र, s-o-l-e, soul, soul मने जूते का soul भी होता है, जिसे नीचे, जूते की नीचे लगा रहता है, और एक होता है, s-o-u-l, soul, soul मने आत्मा, तो यहाँ पर soul मतलब क्या होता है, एक मात्र, एक मात्र प्रतिनी थी के रूप में, किसानों के गांधी भी उस कमिटी में थे, गांधी remained in Champaran for an initial uninterrupted period of seven months, to remain मने होना, जैसा मैंने पहले बताया, uninterrupted मने निर्बाद, बिना किसी ब्रेक के, लगा तार, there is an uninterrupted rain in Raihpur for the last seven days, गत साथ दिनों से, निर्बाद गती से, बिना रुके, लगा तार बारिश हो रही है, uninterrupted, to interrupt मतलब बाधा पहुंचाना, don't interrupt in my issue, मेरे मामले में बाधा मत पहुंचाओ, तो यहाँ पे uninterrupted period of seven months, बिना किसी ब्रेक के, व्यवधान के, खलल के, गांधी साथ माह रह गया चंपारण में, and again for several shorter visits, और उसके बाद कई छोटी छोटी आत्राएं, अलग से क्यों उन्होंने, and again for several, several मने many, many shorter visits, एक-एक-दो-दो दिन की यात्राएं बहुत बार की, चंपारण उन्होंने, यह क्यों हुआ होगा, वो जो inquiry committee बैठी थी, उसकी जाँच जो चल रही थी, उसमें सहयोग देने के लिए गांधी का नाम था, और गांधी तो किसानों के प्रतनिदी के रूप में थे, तो बहुत महत्पूंट थे वो, साथ माह और उसके उपर से और बहुत बार चंपारण के उन्होंने यात्रा की, तो गांधी ने तो चंपारण जाने की बात बड़ी कैज्वली मानी थी, On the Entreaty of an Unlettered Pasant, Entreaty मतलब Unroad, विनमर Unroad, बहुत जो, बहुत उसके साथ जो Unroad करते हैं, उसके Entreaty करते हैं, बहुत टीवर Unroad, वो Entreaty कहलाता है, Entreaty of an Unlettered Pasant, एक अशिक्षित किसान के बारं बार अनरोज पर तो गांधी गह थे वहाँ, वो अशिक्षित किसान कौन था, याद है आपको, राज कुमार शुकला, जिसका नाम पूर में आया है, In the expectation that it would last a few days, expectation मतलब उमीद, last मतलब आखरी नहीं, to last मतलब तक रहना, I have money, it will last for another three months, मेरे पास इतना पैसा है कि अगला तीन माह चल जाएगा पापा, don't worry, I have the stock of rice and wheat, it will last for another four months, मेरे पास चावल और गेहों का stock है, जो अगले चार माह तक चलेगा, चिंता नहीं करो, to last for, मतलब कितने दिन चलना, केवल last मतलब आखरी, and last for, to last for, मतलब चलना, इतने दिन, पैदल नहीं चलना, उतने दिन तक के लिए होना, the visit undertaken, casually, बड़ी सहचता से लिया था, गांधी ने इस सियात रखो, जब वो अशिक्षित, राजकुमार शिकला उनके पास आये था, इस उमीद में, कि it would last for a few days, कि कुछ दिन की बात है, but it occupied almost a year of Gandhi's life, लेकिन, occupy होना, मतलब व्यस्त रखना, लेकिन इसने गांधी के एक वर्ष ले लिया, गांधी, occupation मतलब धन्धा, occupancy मतलब कितनी capacity है, धन्धा, occupation, to occupy means, जगह लेना, the thought of my parents' illness has occupied my mind, मेरे parents' की बीमारी ने मेरा दिमाग ले लिया है, मेरे दिमाग में जगह ले लिया, और साथ मैं सोच रहा हूँ, उनके बारे में सोच रहा हूँ, उनकी बीमारी के बारे में सोच रहा हूँ, so here, it would last a few days, गांधी thought, गांधी को लगा कि कुछ दिन होगा, ये बार बार विचारा शुकला बोल रहा है, और मेरे साथ साथ सब जगह गया है, इस उमीद में कि मैं उसको हाँ बोलूँगा, चलो चलता हूँ, कुछ दिन का मामला है, वापस आ जाओंगा, लेकिन, लुई फिशर कहते हैं, it occupied almost a year of गांधी's life, वहाँ तो लगवग बारा माह लग गए, दो ओफीशल एंक्वाईरी, जो कमीशन बना था, Assemble a crushing mountain of evidences against the big planters, Assemble करना मतलब इकथा करना, उसी से बना Assembly, जो inquiry committee थी, उसने mountain of evidence इकथा किया, Evidence मतलब उदाहरन, mountain, उदाहरनों का पहाड, Evidence मतलब उदाहरन नहीं, Evidence का मतलब होता है, क्या बहुलेंगे है, साक्ष, Evidence का मतलब होता है साक्ष, तो उन्होंने बहुत सारे साक्ष कथे कर लिये, किनके खिलाफ, against the big planters, Indigo plantation, नील की खेती में, जो बड़े-बड़े planters involved थे, उनके खिलाफ, उनके अत्याचार के खिलाफ, and when they saw this, they agreed, in principle, to make refund to the peasants, और जब, they means what, planter, Indigo से संबंदित, जो planter थे, उन्होंने जब देखा, कि इतने सारे साक्ष, इन किसानों ने, इस inquiry commission को उनके खिलाफ दिये हैं, तो घबरा गए, mountain of evidence, and when they saw this, they agreed, वो राजी हो गए, किस बात पर राजी हो गए, उसूलन, in principle मतलब उसूलन, सिध्धान्त स्वरूप, यहां देखिए, principle की spelling देख लीजए, और school के principle की spelling अलग होती है, खुद आप देखें, उसकी spelling क्या है, और यह principle की spelling है, इसका meaning है सिध्धान्त, तो सिध्धान्त था, यह इंडिगो प्लैंटर्स जो थे, जो इंडिगो की खेती करवाते थे, वो रुसूलन, इस बात पर एक सिराजी हो गए, कि हम किसानों को उनका पैसा वापस कर देंगे, आखिर सारा आरूप पैसों कहीं तो था, गलत तरीके से पैसा जो किसानों से लिया जा रहा था, पंदरा प्रतिशत, शेर, और भी कई गरवड़ियों थी, हम इन्हें वापस कर देंगे, इस बात पर एक तैयार हो गए, कौन? इंडिगो प्लैंटर्स, बट हाव मच? मस्ट वी पे? हम कितना दें? यह उन्हें गांदी से पूछा, कि ठीक है, भई सिद्धान था हम तैयार हैं, लेकर हम कितना इनको दें? पूरा पैसा वापस करें? कितना वापस करें? They thought, he would demand repayment in full, of the money which they had illegally, and deceitfully extorted. To extort मतलब, किसी से निकलवाना. Extortion मतलब क्या होता है? वसूली करना. आपने सुना होगा, जबरन वसूली मतलब Extortion. बदमाश लोग करते हैं कई बार राहगीरों से, जबरजस्ती वसूली करते हैं, जिसका कोई देश नहीं, केवल पैसा लेना, और दूसरे के पैसे पैश वाराम करना हैं. तो यहाँ पर प्लैंटर्स को लगा, कि गांधी से जब हमने पूछा कि कितना पैसा हम वापस करेंगे, तो जवाब आएगा कि पूरा पैसा जो आपने इल्लीगली गैर कानूनी रूप से और डिसीट्फुली, डिसीट्फुली मतलब धोखा दे कर, किसानों को धोखा दे कर, इसमें कई तरह के धोखे थे जिसका जिक्र मेहा नहीं करता, पर आज भी कई बार आप गाओं में पाओगे, कि किसानों के साथ बड़े धोखे करते हुए, जमीनदार लोग आज भी पैसा उगालते हैं, और वो प्रताव समय भी थी, पर बहुत बड़े इस तरपे थी, तो धोखे से जो पैसा हमने कमाया है, जो इन से जबरजस्ती वसूली की है, ये पूरा का पैसा हमें वापस करना होगा, ऐसा जवाब आएगा गांधी का, डिशीटफुली एक्स्टॉट्शन चबरन वसूली, विच दे हैड इल्लेगली डन विच शेयर क्रॉपर्स, लेकिन ये जो इंडिगो प्लैंटर से ये भी चौँक गया, गांधी का जवाब चुनकर, गांधी से उन्होंने पूछा कि वे कितना पैसा, और उनको लगा कि गांधी कहेंगे वे पूरा पैसा जो आप लोगए ने इल्लीगली लिया है, तो गांधी क्या कहते हैं, वे आजड उन्ली फिफ्टी परसेंट, उन्होंने कहा, जितना आपने गलत तरीके से इल्लोंगों से पैसा लिया, उसका केवल पचास प्रिश्चत दे दीजा, देर ही सीम्ड एडामेंट, एडामेंट मतला अड़ जाना, ऐसा लगा, पचास प्रिश्चत पे गांधी अड़ जाएंगे, मैं अब गांधी पचास प्रिश्चत दे कम पे नहीं मानेंगे, तो बी एडामेंट, डोंट बी एडामेंट, बी लीनियंट, थोड़ा सा नम्ब हो, इतने जिद्दी मत बनो, इतने अडियल मत बनो, एडामेंट मतलब अडियल, तो दे थोड़ कि गांधी पचास प्रिश्चत पे अड़ जाएंगे, ये कौन लिखता है, ये लिखता है, एक, जे एस हौज नाम का, एक बिटिश मिशिनरी, जो वहाँ, इसाई धर्म का प्रचारक था, पादरी था, वो लिखता है कि गांधी, कि सोच को लेकर कुछ शंका थी, और इंडिगो प्लैंटर्स को लगा कि गांधी जी, पचास प्रिश्चत बोलेंगे, और इस बात पे अड़ जाएंगे, जो राइट्स रेवरेंट जे एस हौज, ए ब्रिटिश मिशनरी इन चमपारन, मिशनरी मैंने जाता हैं, मैंने बताया है, फादर पादरी, इसाई धर्म का प्रचारक, जो वहाँ रहता था, वो भी घटना करम को देख रहा था, उसका नाम था, जे जे जेड हौज, रेवरेंट मतलब आदर नहीं है, क्रिश्यानिटी में, जैसे हमारे हिंदी धर्म में संथ बोलते हैं, इसलाम धर्म मौलवी बोलते हैं, ऐसे क्रिश्यन धर्म में रेवरेंट फादर बोलते हैं, तो रेवरेंट फादर हौज ने लिखा है कि यह ऐसा लगा कि गांधी जड़ जाएंगे पचास पे एपिसोड मतलब घटना क्रम अबजर मने देखना क्लोज रेंज मतलब निकट से जिसने पूरे घटना क्रम को देखा था पूरा घटना क्रम चंपारन में गांधी का आना फिर किसानों का आना फिर नियाले नियाले के बाद एलिफेंट से पकड़ के लाना और यह सब पूरा घटना क्रम जो बड़े निकटा से वो फादर देख रहा था उसको लगा कि गांधी जे पचास पर जाएंगे thinking probably that he would not give way to give way मतला बात मान लेना गिव और वे दोनों के अलग-अलग अरत है लेकिन गिव to give way मतला बात मान लेना I give way finally मैं बात मान गया that Gandhi would not give way Gandhi बात नहीं मानेंगे the representative of the planters offered to refund to the extent of 25% जो planters के जो प्रतिनी थी थे उन्होंने कहा 25% हम आपको दे देंगे वापस कर देंगे और ये मानते हुए कहा कि Gandhi जी उनकी बात नहीं मानेंगे that Gandhi would not give way उन्होंने 25 कहा और लगा उनको कि शायद ये गांदी 50 बोलेंगे हम 25 बोलेंगे तो पचास पे फाइनली बातता है होगी तो Gandhi would not give way इस शंका के साथ उन्होंने कहा कि वी विल रिफंड to the extent of 25% and to his amazement और जो representative थे उसको बड़ा श्यर हुआ जब गांधी टुक इम at his word जब गांधी ने उसकी बात मान ली गांधी टुक इम at his word मतलब शब्द बशब उस गांधी ने उसकी बात स्विकार कर ली I take you by word मैं तुम्हारी पूरी बात स्विकार करता हूँ देखे कितना बड़िया उपयोग है to take someone by word मतलब पूर्ण रूप से स्विकारना तो गांधी टुक इम by word thus breaking the deadlock deadlock मतलब एक ऐसा जहां जिससे आगे कुछ रास्ता ना दिखे तो गांधी ने बड़ा अश्चर जनक तरीके से amazement to be amazed मतलब आश्चर चकित हो जाना बड़ा अश्चर जनक तरीके से गांधी ने उनकी बात शब्द बशब्द स्विकार कर ली कौन सी बात कि 25 प्रतिशत हम refund करें वो तो यह सोच के गया थे हम 25 बोलेंगे गांधी पचास मानेंगे और पचास पर अड़ जाएंगे यहां गांधी ने एक बार में उनकी बात उनका अनुरोथ स्विकार किया और बोले ठीक है 25 प्रतिशत दे दो अब आपको लग रहा होगा यह क्यों हुआ ऐसा गांधी क्यों इस बात मान गया और वो भी 25 प्रतिशत इतना बढना अंदुलन किया पूरा पैसा लेना था गलत पैसा तो पूरा पैसा दे लेकिन इसके पीछे भी गांधी की एक मानेista एक सोच थी ऐसी ही सोच ने उन्हें किसानों का मसीः बनाया ऐसी ही सोच ने उन्हें अंग्रेजों के खिलाफ चम्पारन में विजई दिलाई और ऐसी ही सोच ने अब यहां पर जमीनदारों को भी उनके पक्षमें कर दिया अगले दिन के नयायले में पेश होने के आदेश मिलने के बाद गांधी रात भर जगे रहे तो रिमें मने रहना अवेक मतलब जगे रहा हूँ आई रिमेंड अवेक मतलब मैं जगा हूँ रिमेंड श्लीपिंग वहां सोते रहा बास के आने के बाद भी वहां बैठे रहा तो रिमें मतलब रहा और रिमें कार्थ और क्या होता है रिमें कार्थ होता है बचा हुआ बच्चा हुआ है गिव मी दे रिमेनिंग चपाती बच्ची हुई रोटी मुझे दे दो गिव मी दे रिमेनिंग मनी मैंने जो तुमको पैसा दिया था उसका बच्चा हुआ पैसा मुझे दे दो यह होता है रिमेंज और यहां पर है remained awake, to remain मने रहना, जगे रहे कोई काम जारी हो उसके सम्मन में कहते हैं remain, so all night गांधी remained awake अगले दिन की प्रतिक्षा कर रहे थे वो, कि मैं कोड जाऊंगा he telegraphed, राजिन प्रसाद उस जमाने में फोन वगार तो होते नहीं थे, telegraph होता था, आपने telegraph को देखा तो नहीं होगा पर सुना होगा और देखिए कितनी बड़ी हा machine थी पहली ऐसी machine जो संचार के मामले में जिसने क्रान तिलाई और आज जो net facility है उसकी शुरुआत हम telegraph machine से देख सकते हैं telegraph, telegram जिसमें होता था, तो उन्होंने एक telegram भेदा देखिए telegraph machine या telegram कैसा दिखता है it's very interesting और करीब 40 वर्ष पहले तक, 30 वर्ष पहले तक telegram होता था अब तो net के कारण ख़बर तुरन पहुंच जाती है he telegraphed to Rajendra Prasad कौन Rajendra Prasad, वही जो पतना में थे Dr. Rajendra Prasad, वही जो बाद में राश्ट्रपती बने और एक प्रसिद्ध वकील थे प्रसिद्ध एक होशियार विद्यारती थे तो उन्होंने Rajendra Prasad को telegram किया to come from Bihar with influential friends influential मतलब प्रभाव शाली influence मने प्रभाव you have great influence on your students the teacher Mr. So and So has great influence on his student फला नाम के शिक्षक का अपने विद्यारतों पर बहुत प्रभाव है मात्मा गांधी had great influence on the public गांधी का बहुत प्रभाव था तो यहां पर Rajendra Prasad को अनरोद किया जाता है गांधी के द्वारा टेलिग्राम के माद्ध हम से कि अपने प्रभाव शाली साथियों के साथ बिहार से आओ पूरे बिहार से लेके आओ He sent instructions to the आश्रम और उन्हेंने आश्रम को भी कुछ खबर भेज दी कौन से आश्रम को साबर मती और वर्धा और ऐसे ही वो जहां मुतिहारी में रुके थे वहां भी उन्हेंने खबर कर दी कुछ खबर से जाला उन्हेंने कुछ हिदायतें भेजी instructions क्या करना है क्या नहीं करना है वो लिखके भेज दिया टेलिग्राम में He wired a full report to the vice roy विजे टेलिग्राम करने की जो क्रिया है उसको wire कहते है I have wired the message आज हम क्या बोलते हैं I have sent the message वो net से हम बेजते हैं उस समें wireless कहते थे उसको टेलिग्राम का जो system था वो wireless system कहलाता था पहला ऐसा communication का system जो बेतार था बिना तार का था आज भी किसी तार की जुरुत नहीं पढ़ती नेट में तो पहला बेतार wireless system was the first communication system of modern times a great invention so Gandhi wired a full report उन्होंने अपनी पूरी report एक टेलिग्राम के मध्यम से wire कर दी तार कर दिया हिंदी में उसे कहते थे तार करना टेलिग्राम भेजना और था तार करना ये हिंदी में उसका अनुवाद है तो Gandhi wired a full report का किस चीज की report अपने मोतिहारी जाने की report मोतिहारी थे हाथी में बैठने के बाद की घटना करम वापस आये वापस आने के बाद पुलिस सुपरेंटेंटर्न का अदेश उसकी पावती उनके द्वारा उसकी अवहिलना की सूचना ऐसी पूरी एक report बना कर घटना करम की सूचना उन्होंने वाइस रॉय को तार से भेज दिया अब वाइस रॉय कौन होता है अंग्रेजों का सबसे बड़ा मुखिया भारत में वाइस रॉय कहलाता था ये वाइस रॉय दो पद समालता था एक कहलाता है वाइस रॉय और उसी का ही दूसरा पद था एक ही व्यक्ति का गवर्नर जनरल गवर्नर जनरल मतलब गवर्नरों का जनरल गवर्नर कौन होते थे अंग्रेजों के काल में जो राज्य थे उन राज्यों के राज्यपाल को गवर्नर कहते थे जैसे आज हम राज जिपाल हैं हर राज में और हम गवरनर कहते हैं ऐसी in the time, British time there used to be states each state had its own governor the head of the governors was called governor general the same man who was governor general was also the wise royal now what is the meaning of the word wise royal wise to the royal royal means British king or queen who was the head of all British Empire and vice assistant, vice principal, vice captain, vice, vice means assistant, number two. So he was number two to the king in India and he was the same person who was head of all the Rajyipals or governors in India. One and the same man. Imagine so powerful man he must have been. To this end, he would live in Delhi, the capital of India. Vice Roy was based in Delhi. He represented king in India and he represented all the governors of India in Delhi. He was sent a wire by Gandhi. Full report. Morning found the town of Motihari black with peasants. Subha hui, ugly subha. जिर्दिन गांधी को ने आयले जाना था. देखा गया. Found the town. शहर में पाया गया क्या? कि मोती हारी पूरे काला हो गया है किसानों से. अब किसानों से काला हो गया है का मतलब? इतनी भीड, इतनी भीड कि यदि हम हेलिकॉप्टर से या आजकल जो आता है जिससे हम फोटोग्राफ लेते हैं. तो यदि ड्रोन जैसी चीज से उपर से देखा जाए, फोटोग्राफी की जाए. तो पूरा शहर किसानों से भरा हुआ था और उनके काले बाल मानों पूरे शहर को काला कर रहा था है. आप सोच सकते हैं कितनी भी, you can imagine how much crowd must have been there. And why did they come? Because they learned that Gandhi is going to the court. They did not know, Gandhi is record in South Africa. They did not know, इन किसानों को जो भरी संख्या में आये थे, उनको गांदी के बारे में कुछ नहीं पता था. कि साउथ अफरिका में उन्होंने क्या किया, ये तो विचारे शिक्षित किसान थे, अनपड किसान थे, पूरे समय खेत में ही व्यस्त रहते थे, पूरे समय अपने जमीनदारों से मालक की जीहुजूरी करने, उनकी सेवा करने और उनके विरोध करने में ही व्यस्त रहते दूर दराज के गाओं में रहते थे वहां कौन जानेगा गांधी को लेकिन हाँ उनको गांधी के साउथ अफरीका के उनके जो कारनामे थे साउथ अफरीका में अंग्रेजों के खिलाब जो भी गांधी ने आवाज उठाई थी और जो अंदलन किये थे उसकी तो उनको कोई जानकार ही नहीं थी लेकिन हाँ उन्होंने ये जरूर सुना था दे मेरली हर्ड दैट ए महात्मा वो वांटे तो हेल्प थेम वाद इन ट्रॉबल विट अथॉरिटीज ए महात्मा देखिए गांधी को लुई फिशर उनिस सो पंदरा की घटना में महात्मा के रूप में संबोजित कर रहे हैं और लुई फिशर ने भी जब लिखा है ये किताब ये बाइगरफी तो उसने सुनिश्चित किया होगा कि उस समय महात्मा बोला जाता था कि नहीं और तब उसने लिखा है तो गांधी हैड बिकम महात्मा जिस्ट विन ही अर्राइब इन इंडिया महात्मा गांधी वर नो स्मॉल मैं रिमेंबा तो किसानों को गांधी के साउथ अफरीका में जो उन्होंने किया था कारणामें उसकी कोई जानकारी नहीं थी वो अनपढ़ थे अशिक्षित थे ले थोड़ा, I got merely 20 रुपीज, मुझे केवल 10 रुपे मिले, 20 रुपे मिले, he merely said that I am going, उसने केवल यही कहा, केवल मतलब थोड़ा, केवल मने, I mean, merely मतलब थोड़ा, merely मतलब कम, केवल So, उन्होंने केवल इतना ही सुना था, कि एक महात्मा कोई है, जो हम लोग की मदद करना चाहता है, who wanted to help, वो थोड़ी परेशानी में हैं, authorities के साथ, authorities मतलब, British सत्त, English superintendent, English officer, English commissioner, English police, उनके साथ कुछ परेशानी में हैं, और यह वह यह महात्मा है, जो हमारी मदद के लिए आया है, वो परेशानी में हैं, तो चलो, मोतिहारी चलो, सब के सब मोतिहारी, गांदी जी को एक, मानो, moral support देने के लिए कठे हो गया, their spontaneous demonstration in thousands, spontaneous मतलब कहना चाहिए, सहज, बिना किसी पूर्व अभास के, कुछ हो जाता है, तो spontaneous, it was a spontaneous reaction, उसने कुछ कहा, बास ने एक जोक कहा, और मैं जोर से हच दिया, तो जोर से हच ना, बास के सामने तो अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन एदी मैं जोर से हच दिया, तो it was a spontaneous, एक सहज reaction था, accident जब होता है, तो किछी को बचाने जाते हैं, तो सोचते नहीं हम, सहस में चले जाते हैं बचाने के लिए, ऐसी सिते में हम क्या कहते हैं, it was a very spontaneous reaction, that I went to help that boy, who met with an accident, so there is spontaneous demonstration, demonstration मतलब, जो उन्होंने हरताल की थी, in thousands, around the courthouse, न्यायले के आसपास, हज्जारों की संख्या में जो उनका जो प्रदर्शन था, demonstration अरशाथ प्रदर्शन, was the beginning of their liberation, ये उनके स्वतंतरता की शिरुवार थी, Liberation मतलब स्वतंतरता, Liberation मने स्वतंतरता, आपने चुना होगा Liberation of Bangladesh 1971, Bangladesh स्वतंतर कब हुआ, 1971 में, LTTE, Liberation of Tamil Elam Tigers, श्री लंका का जो आतंकवादी गुट था, जिसका सफाया हो गया, उसका भी नाम शुरू होता था, Liberation, So, Liberation मतलब स्वतंतरता, इन थाउजन्स, इस पीपल हैड़ स्वतंतरता काम बड़ी सहचता से, हज्जारों लोग कोड के आस पास एकठे हो गए थे, किसी ने उनको बलाया नहीं था, भड़काया नहीं था, किसी ने धक्का, जवर्दस्की नहीं की थी, अपने आप आगए, केवल यही सोचके कि यह कोई महात्मा है, जो हम लोगी मदद कर रहा है, उसको सरकार के साथ कुछ समस्या हो गई है, तो चलो जड़ा देखते हैं क्या समस्या है, चलो उसकी मदद करते हैं, करके सबाग है, और यही शुरुआत किस बात की थी, लुई फिशर कहते हैं, इस इंसिडेंट, इस डिमन्स्ट्रेशन, यह जो प्रदर्शन था, it was the beginning of their liberation, their मतलब किसानों की स्वतंतरता की शुरुआत, यही से होती है, अब liberation स्वतंता, किस चीज से स्वतंता, क्या अंग्रेज़ों से स्वतंता, नाई, liberation from fear of the British, अंग्रेजों से भै मुक्त की शुरुआत, ये जो घटना है ये एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था बहुत बड़ी अतिहाति घटना है क्योंकि यहां से शुरू होती है भारती किसानों की अंग्रेजों से भैमुक्त होने की शुरुआद और आपको मैंने पूर में बताया था कि गांधी लगातार फियर डर को हटाने की बात करते थे डर किस बात का निडर रहो डरों नहीं गलती की नहीं कियो तो डर क्यों रहो और डरने वाले लोग वही होते हैं जो या तो कायर हैं गलती किये हुए हैं अपराद किये हुए हैं वही डर पोक हैं जो हमने नहीं किया है इस घटना से एक बदलाव आता है भारती स्वतंता अंदोलन में और भारत जो 1947 में स्वतंतर हुआ लिबरेट हुआ उसकी शुरुवात लोई फिशर कहते हैं किसानों के मन से डर को मुक्त करने की शुरुवात ये चमपारन की घटना से हुए जो बाद में बहुत बड़ी घटना बनी अब देखिए मज़ा गांधी ने किसानों को तो नहीं बलाया था हाँ सूचना दे दी थी सरकारी सरकार को कि मैं कल नया ले जाओंगा और ये घटना करम है पर उन्होंने किसी को उकसाया नहीं था प्रेरित नहीं किया था आदेश नहीं दिया था कि आओ हाँ राजिंदर फसाद को उन्होंने जरूर टेलिग्राम किया था कि अपने कुछ प्रभावशाली सहयोगियों के साथ आ जाना लेकिन यहां तो हज्जारों के संख्या में किसान तो गांधी प्यारों नहीं लग सकता था कि आपने इनको बिलाया है भीड भड़का रहो आप the officials felt तो क्या होता है प्रणाम क्या होता है the officials felt powerless जो अंग्रेज अधिकारी थे अंग्रेजी सरकार में जो अधिकारी थे वो अपने को अचहाय पाने लगे अचहाय महसूस किया क्या करें अब ये भीड को कैसे हटाएं और वो भी भीड जो शांत है डंडा मारना मतलब इनको और उक्साना इस भीड के आने का दोश किस पे दें कुछ समझ में ने आया अपने को अचहाय महसूस किया और उनको लगा कि गांधी के सहयोग के बिना कुछ नहीं कर सकते मतलब इस भीड को हटाने के लिए हमें गांधी का सहयोग चाहिए होगा देखिए गांधी के सहयोग की अपेक्षा अंग्रेज सरकार कर रही है किस चीज के लिए सहयोग इस भीड को हटाने के लिए ये है ताकत शान्ती में ये है ताकत अवग्या में शान्ति पूर्ण धंग से विरोध करने की ताकत का ये बहुत बड़ा धारन है दा ओफिशियल फेल्ट पावरलेस असहाए विदाउड गांधी's को आपरेशन बिना गांधी के सहयोग के अपने कोवे असहाए महसूस करने लगे ज़ता मैंने बताया कि हजजारों की संख्या में जो स्वफूर्थ आये थे सहज रूप से आये थे स्पॉन्टेनिया वालन्टरी किया वालन्टियर किया था जिन्होंने स्वफूर्थ वो अंग्रेजों के भैसे किसानों की मुक्ति की शुरुवात मान सकते हैं एक और देखिए ये घटना वहीं दूसरी और अंग्रेजों अंग्रेज असहज हो गए किसान बड़े सहज थे अब अंग्रेज असहज हो गए समझ में नहीं आ रहा था क्या करें So they now decided to take help from Gandhi They took help from Gandhi And Gandhi helped them regulate the crowd And Gandhi ने उन्हें व्यवस्था, भीड की व्यवस्था को बनाया रखने में उनकी मदद की Gandhi ने अंग्रेजों की मदद की किस मामले में भीड को व्यवस्थित रखने के लिए भीड हिंसक ना हो, उग्र ना हो और law and order का problem ना आ जाए कानून व्यवस्था की समस्या ना आ जाए इसमें अब गांधी मदद कर रहे हैं अंग्रेजों की कितना बदलाओ, ये है गांधी की ताकत ये है अहिंसा की ताकत ये है सच्चाई की ताकत Well, he was polite and friendly गांधी बड़े विनम्र रहे और बड़े मैत्री भाव से रहे भीड को नियंतरित करने में, भीड को व्यवस्थित रखने में गांधी ने पूरी साहिता की विनम्र बने रहे ऐसा नहीं साहिता करते हुए उन्होंने अपना रॉब जाड़ा और अंग्रेजों को महसूस करा है देखो मैं कितना वड़ा साहब हूँ कि इन लोग को मैं ये लोग मेरी बात सुनते हैं आपको ऐसा कुछ नहीं गांधी विनम्र रहे, he remained polite विनम्र, polite मतलब विनम्र and friendly और दोस्ताना अंदाज में रहे अंग्रेज अधिकारी जो थे ये कानून के सेवक थे और इन अधिकारियों का काम था कानून का अनुसार काम करना तो कानून का अनुसार काम करना उनकी विवश्ता थी इसलिए गांधी ने कहा है इन पे नाराज मत हो इन से क्या दुष्मनी ये लोग अपना काम कर रहे हम अपना काम कर रहे हम इन्होंने हमसे सहयोग मांगा हम देते हैं सहयोग so he was very polite and friendly and he was giving them concrete proof of concrete proof of their might अब गांधी उन्हें पक्का सबूत दे रहे थे उनकी शक्ती जो अब तक भै प्यादा करने वाली थी ड्रेडर याने भै प्यादा करने वाली to dread, I dread that principle मुझे इस प्राचारे से बहुत डर लगता है भै प्यादा कर देते हैं वो प्राचारे महोदा है बड़े डरा देते हैं, डरा के रखते हैं I dread swimming, मुझे swimming से बड़ा डर लगता है तैराकी से बड़ा डर लगता है So, he was giving them concrete proof ये उनको पक्ता सबूत दे रहे थे गांधी किस बात का? कि आपकी शक्ती जो अब तक भै पैदा करने वाली थी और अकाट्य थी, अनकोश्चन्ड जिस पे कोई सवाल नहीं कर सकता था It can be challenged by Indians उसे भारती चनौती दे सकते हैं ये दाहरन से गांधी क्या साबित करना चाह रहे थे? इस घटना करम से अंग्रेजों की मदद करके भीड को नियंतरित करने में और साथ ही अंग्रेजों को ये महसूस कराया कि मैंने नहीं बलाया है, भीड अपने आप आई है गांधी ये थाबित करना चाह रहे थे गांधी ये दिखाना चाह रहे थे अंग्रेजों को कि तुम्हारी जो शक्ति हैं अंग्रेजों उनको सबूत देना चाह रहे थे कि जिस शक्ति के अपनी बात करते हो और महसूस कराते हो कि बड़ ड्रेड़ है भेयानक हो आप लोग आप से कोई सवाल नहीं कर सकता उसको वो चुनाती है ये भीड यहां लज्जारों लोग खड़े हो गया आप से सवाल करने के लिए आपकी शक्ती कहां गई इनको आप कुछ नहीं कर पा रहे हो Indirectly मन ही मन गांधी यही message अंग्रेजों को देना चाह रहे थे कि आप ये न समझें Please do not think that you cannot be challenged Please do not think that Indians cannot challenge you ये मत सोचे कि भारती आपको चुनाती नहीं दे सकते इस गलत पहमी में मत रहना मेरे मित्र ऐसा गांधी अंग्रेजों को मानो कह रहे हूं मानो कह रहे हूं से ऐनला सहरा है the government was baffled that